नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी technoworld में। मेरा नाम विशाल और दोस्तों आज के इस वीडियो हम बात करें रैम या फिर SSD अपग्रेड के बारे में, अगर आपके laptop में 4GB RAM है तो। तो दोस्तों बहुत से लोगों का ये क्वेश्चन आता है कि हमारे laptop में सिर्फ और सिर्फ 4GB RAM है और कोई SSD इंस्टॉल नहीं है, तो क्या हमको सबसे पहले रैम को अपग्रेड करना चाहिए 8GB पे या फिर उससे ज़्यादा, या फिर उसकी जगह पे हमको एक SSD को अपग्रेड करना चाहिए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में देखिए मैं आपको बताने वाला हूँ क्लियरली कि आपको सबसे पहले क्या अपग्रेड करना चाहिए। अगर आपके laptop में 4GB RAM already installed है और आप laptop को यूज़ करें बहुत ही basic use के लिए, बाय the way हमने इसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ था जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में या फिर टॉप राइट कॉर्नर में मिल जाएगा, लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आपके laptop में 4GB RAM already installed है और आपका बहुत ही basic use है, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आप सिर्फ और सिर्फ वर्ड, पावर पॉइंट, एक्सेल वगैरह यूज़ करते हो या फिर सिर्फ और सिर्फ वेब ब्राउजिंग करते हैं, तो इन दोनों में से अगर कोई आप एक काम करते हैं, सिर्फ और सिर्फ एक काम दोस्तों, एक से मैक्सिमम दो काम हम यहाँ पे देख सकते हैं, उससे ज़्यादा अगर काम आप नहीं करते तो 4GB RAM enough है और वैसे सिचुएशन में आपको एक SSD को अपग्रेड करना चाहिए। तो SSD upgrade करने से आपका जो फाइल का लोडिंग टाइम होगा, आपका एप्लीकेशन का जो लोडिंग टाइम होगा वो बहुत ही ज़्यादा फास्टर हो जाएगा और आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। लेकिन अगर आप यहाँ पे मल्टीपल एप्लीकेशन पे काम करते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल एक, एक साथ में आप दो से तीन एप्लीकेशन पे काम करते हो, फॉर एग्जांपल वर्ड पे भी काम करते हैं, पावर पॉइंट पे भी काम करते हैं और वेब ब्राउज़र भी आपको खुला रहता है वैसे टाइम में, तो ऐसे में आपका जहाँ पे मल्टीपल एप्लीकेशन शुरू हो, जैसे दो से तीन एप्लीकेशन जहाँ पे शुरू हो, तो वैसे सिचुएशन में क्या हो सकता है कि आपका जो रैम हो सकता है वो काफ़ी ज़्यादा फिल हो सकता है और आउट ऑफ यूजेज जा सकता है, बिकॉज विंडोज़ 11 मोस्टली आजकल सभी LapTOPS में प्री इंस्टॉल्ड आते हैं और उसकी वजह से 2.5 GB से लेकर 3 GB तक का जो रैम का स्पेस होता है वो ऑलरेडी कंज्यूम्ड होता है विंडोज़ 11 के लिए। तो वैसे सिचुएशन में आपके पास में जो अदर एप्लीकेशन होते हैं उनको यूज़ करने के लिए सिर्फ और सिर्फ एक से डेढ़ GB का स्पेस बचा हुआ होता है। तो इसीलिए अगर आपको मल्टीपल एप्लीकेशंस को यूज़ करना है तो वैसे में देन आपको रैम को अपग्रेड करना चाहिए। अदरवाइज़ अगर आप सिर्फ और सिर्फ एक एप्लीकेशन को यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको सबसे पहले SSD अपग्रेड करना चाहिए। लेकिन अगर आप मल्टीपल एप्लीकेशन यूज़ करते हो सबसे पहले रिकमेंड मैं करूँगा कि रैम को आप एट जी बी पे अपग्रेड करिए, उसके बाद में देन SSD पे आप अपग्रेड करिएगा, तो इससे आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा बेटर मिलेगा। क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि लोग SSD पे अपग्रेड तो कर जाते हैं, लेकिन वैसे सिचुएशन में रैम जो होता है बहुत ही लिमिटेड हमारे पास में अवेलेबल होता है और सभी फाइल्स रैम में लोड नहीं हो पाती हैं, जिसकी वजह से फिर बॉटल नेक सिचुएशन क्रिएट होता है और फिर वहाँ पे laptop हैंग हो जाता है, काम नहीं करता, फंक्शन नहीं करता। फिर लोगों का क्वेश्चन आता है वापस से कि सर हमने SSD पे अपग्रेड तो कर लिया लेकिन फिर भी हमारा laptop हैंग कर रहा है। वो इसलिए हैंग करता है कि आप जो मल्टीपल एप्लीकेशंस रन कर रहे होते हैं आपके पास में इनफ स्पेस नहीं होता आपके रैम में और सभी फाइल्स उसके अंदर जाके स्टोर नहीं हो पाती एक साथ में, इसीलिए वहाँ पे वो हैंग कर जाता है आपका laptop. तो इसीलिए मैं रिकमेंड करूँगा अगर आप basic use के लिए, मतलब कि एक से दो एप्लीकेशन यूज़ करने वाले हैं तो SSD अपग्रेड करिए। अगर आप मल्टीपल एप्लीकेशंस यूज़ करने वाले हैं तो रैम को सबसे पहले प्रायोरिटी पे अपग्रेड करिए एट जी बी पे, देन ही उसके बाद में SSD पे अपग्रेड करिए। तो दोस्तों ये था एक क्विक सोल्यूशन आपके क्वेरी का। अगर इसके बाद भी कोई आपको क्वेश्चन है, कोई आपको क्वेरी है तो नीचे कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना ना भूलिए, Subscribe कर दीजिए हमारे चैनल को, और मिलते हैं एक दूसरे वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय।